बच्चों, टेंथ क्लास अनसॉल्व के पहले सेट पर चलते हैं। फर्स्ट सेट को सॉल्व करते हैं। बेटे पहले हम लोग एम सी क्यू क्वेश्चन जो दिए गए हैं आपको बोर्ड पर दिख रहे होंगे, उनकी सॉल्विंग करते हैं। चलो क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है क्वेश्चन, और ध्यान भी देते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है और क्या मांग रहा है। इसलिए बेटे पहले सेट का पहला क्वेश्चन जो कह रहा है बहुविकल्पी प्रश्न। बहुविकल्पी प्रश्न में आपके पास दो चॉइस होती हैं। पहली चॉइस, आप इसको डाट, यदि आपको आंसर पता है तो आप डाट लगा सकते हैं, इसका आंसर सीधे उत्तर लिख सकते हैं आप। यदि आपको नहीं पता है तो आप पहले अच्छी तरह प्रश्न पढ़ें, प्रश्न पढ़ने के बाद उसका आंसर दें, और उसको यदि सॉल्व करना है तो सॉल्व भी करें, तो सॉल्व करने से पता चल जाएगा आपका आंसर क्या है। चलो पहला प्रश्न पढ़ते हैं, क्या कह रहा है। दी गई संख्याओं में अभाज्य संख्या होगी, अभाज्य संख्या होगी। पहली बात जीरो, ये आपको पता है जीरो अभाज्य में नहीं आती है, क्योंकि जीरो एक खुद में पूर्ण संख्या है। जीरो वही जीरो संख्या है, वही शून्य है, इसे आर्यभट्ट ने जी आर्यभट्ट जी ने दिया। आर्यभट्ट ने कहा था कि शून्य की खोज तो उन्हीं ने की थी, लेकिन उन्होंने ये भी कहा था दुनिया यानी कि धरती शून्य ही तो है, इसलिए ये एक पहचान है, क्योंकि पूर्ण संख्या की पहचान इसी से है। परिभाषा भी कहती है जब प्राकृतिक संख्याएं आई, नेचुरल नंबर आए, तो नेचुरल नंबर को होल नंबर में बदलने वाला यही था जीरो, इसलिए ये हमारा अभाज्य संख्या में नहीं आ सकता। दूसरी बात, अभाज्य संख्या होती क्या है पहले उसके बारे में जान लेते हैं, तब हम अभाज्य संख्या को देखेंगे। अभाज्य संख्याएं वे संख्याएं जो स्वयं से विभाजित होती हैं, जो स्वयं से विभाजित होती हैं। अभाज्य संख्याएं वे संख्याएं जो स्वयं से विभाजित होती हैं और एक से विभाजित होती हैं, इसके अलावा किसी भी प्राकृतिक संख्या से विभाजित नहीं होती है। अब प्राकृतिक संख्या क्यों कह रहा हूं, क्योंकि यदि यदि मैं पूर्ण संख्या कह दूंगा तो उसमें जीरो आ जाएगा, और जीरो जब किसी संख्या में भाग दे देगा तो अनर्थ हो जाएगा, और अनर्थ के लिए हमें यहाँ पूछा नहीं गया किसी के लिए, इसलिए भाग देने का सिस्टम केवल प्राकृतिक संख्याओं का लिया जाता है। इसलिए एक हमारा नहीं है, दो हमारा आंसर हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि दो ही एक अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्याओं की शुरुआत दो से होती है। दो अपने आप में सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, होने के साथ साथ खुद में एक सम अभाज्य संख्या भी है। सम केवल अकेली, केवल एक ही सम संख्या यही होती है, और अभाज्य भी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन बेटा की तरफ चलते हैं हम लोग।
क्वेश्चन नंबर खा हमारा क्या कह रहा है, खा तो हमने देख लिया है, लेकिन खा क्या कह रहा है, खा कह रहा है समीकरण, समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर, समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस के एक बट्टे तीन या वन अपॉन थ्री बराबर जीरो का विविक्तकर होगा। विविक्तकर ज्ञात करने के लिए हमें बेटे विविक्तकर को डी से प्रदर्शित करते हैं, इसमें हमें इसकी सॉल्विंग करनी पड़ेगी, तो इसको हम हल करके देख लेते हैं। खंड खा हमारा क्या कह रहा है, इसका वियुक्तकर निकालना है। तो पहले ये हमारा कौन सा समीकरण, इसका नाम भी पहले जान लें। ये हमारा द्विघात समीकरण है, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी घात केवल दो है और इसके केवल दो ही मूल होते हैं और इसकी घात भी दो ही होती है, इसलिए पहले इसको लिख लेते हैं हम three x square minus two x plus का वन अपॉन थ्री बराबर जीरो। इसकी तुलना इसकी तुलना हम लोग इसके मानक समीकरण से कर देंगे, जहां से हमें ए और बी का मान मिल जाएगा। इसका मानक समीकरण क्या होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो से हम इसकी तुलना कर देंगे। से तुलना से तुलना करने पर से तुलना करने पर तो बेटे ए बराबर हमें मिल जाएगा तीन, बी बराबर मिल जाएगा माइनस का दो और बेटे सी बराबर हमारा हो जाएगा वन अपॉन थ्री, एक बट्टा तीन। तो बेटे विभक्त का हमारा डी, जैसे हम डी से दिखाते हैं, विभक्त का डी बराबर हमारा होता है b square minus four a c, या हम कह सकते हैं बी का वर्ग, ठीक है, बी का वर्ग माइनस चार गुणा ए गुणा सी, बी का वर्ग चार गुणा ए गुणा सी, ठीक है, बी का वर्ग चार गुणा ए गुणा सी, डी बराबर हमारा बेटे होता है b square minus four a c. इसी का हमें मान निकालना है और हम अपने ऑप्शन की तरफ चलेंगे केवल पहले मान निकालने के बाद। तो हमारा बी की जगह बी का मान रख देंगे माइनस दो का स्क्वायर माइनस चार गुणा प्लस प्लस के ए की जगह ए का मान रख देंगे तीन और बी की जगह पर के तो हमने मान रख दिया है और सी की जगह बेटा सॉरी सी की जगह पर हम लोग रख देंगे वन अपॉन थ्री और इसमें से हम थ्री से थ्री खत्म होते हैं, थ्री वन थ्री और बेटे टू का स्क्वायर होता है माइनस टू का प्लस फोर, ठीक है, और फोर वन जा फोर माइनस का फोर आएगा, फोर से फोर खत्म हो जाएगा बेटे, इसका आंसर जीरो आ जाएगा। इसका मतलब हमारा फोर्थ आंसर सही है जीरो। खा खंड का यानी कि समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स प्लस के वन अपॉन थ्री बराबर जीरो का वियुक्तकर हमारा जीरो होगा। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं बेटे। इसलिए अब हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, अगला प्रश्न कह रहा है बेटे यदि साइन ए बराबर तीन बट्टा पाँच है तो कॉस ए का मान ज्ञात कीजिए। यदि साइन ए बराबर यदि साइन ए बराबर तीन बट्टे पाँच हो तो कॉस ए का मान ज्ञात कीजिए, तो कॉस ए का मान ज्ञात कीजिए। तो बेटे हमें पता होना चाहिए, हमारा क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि साइन ए बराबर तीन बटे पाँच है, तो हमको पता होना चाहिए कि साइन ए बराबर लंब बट्टे कर्ण होता है, एल बट्टे के होता है, जिसमें ये हमारा समकोण त्रिभुज में होता है, जिसमें एक कोण समकोण होता है यानी कि नब्बे अंश का होता है, जिसमें आपका लंब तीन दिया है, कर्ण आपका पाँच दिया है, आपको आधार चाहिए। ठीक है, तो हम लोग पाइथागोरस प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करेंगे, क्योंकि जब आपको लंब कर्ण आधार की बात चलेगी तो पाइथागोरस वाले डॉक्टर को आपको बुलाना पड़ेगा, इस बीमारी का इलाज वही कर पाएगा। क्योंकि पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग इसलिए कर रहे हैं कि क्योंकि जब समकोण त्रिभुज में दो दो भुजाएं दी गई हो और तीसरी भुजा हमें ज्ञात करनी हो तो पाइथागोरस प्रमेय को ही बुलाना पड़ेगा। हमें लंब दिया है बेटे, कर्ण दिया है, आधार चाहिए, तो आधार निकालने के लिए आधार बराबर ए बराबर अंडर रूट में के स्क्वायर माइनस एल स्क्वायर कर देंगे हम लोग, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। तो बच्चे कर्ण का मान आपका के आपका पाँच है, पाँच का पच्चीस हो जाएगा, और तीन लंब है, लंब का हो जाएगा नौ वर्ग, और इसको हम लोग पच्चीस में से नौ जाएगा बेटे तो हमारा सोलह बचेगा, और सोलह बेटे हमारे लिए चार होता है रूट इसका। ठीक है, सोलह का रूट चार होता है, इसलिए बेटे हमारा हमारा जो आधार है वो चार हो गया। और हमारे कॉस ए का जो मान होता है वो होता है आधार बट्टे कर्ण, ए बट्टे के। तो बेटे हमने ए का मान निकाल लिया है, यानी कि आधार निकाल लिया है, आधार हमारा चार हो गया है और कर्ण हमारा पाँच है। तो बच्चों कॉस ए का मान हमारा हो जाएगा, आधार की जगह पर आधार का मान रख देंगे, आधार की जगह पर आधार का मान रख देंगे यानी कि चार, और कर्ण कितना है पाँच, तो इसे पाँच रख देंगे, यही हमारा आंसर है। और हमारा ये आंसर देके कहाँ मिल रहा है, ये हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड मिल रहा है, इसलिए यही हमारा आंसर है। बच्चों इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। और फिर हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए बेटे अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्योंकि इसमें इस सीरीज में बहुविकल्पीय प्रश्न में छः प्रश्न दिए होते थे पहले, दो हज़ार बाईस में छः प्रश्न थे, अब हमें पता है हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं, यानी कि बीस प्रश्न आने लगे हैं।
इसमें हम लोग तीन क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, तीन और रह गए हैं हमारे। इसमें हमारा क्वेश्चन नंबर गा क्या कह रहा है, गा कह रहा है, जरा इसकी तरफ पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं। दो समरूप समान रूप वाले दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल चार अनुपात नौ के अनुपात में है, फोर रेशियो नाइन के अनुपात में है, तो त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। बेटे आपको पता है, बताया गया है, हम जानते हैं कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कब, जब त्रिभुज समरूप हो तब, जब त्रिभुज समरूप हो तब ये सूत्र हम जानते हैं कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बट्टे त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल बराबर बेटे होता है हमारे पास ए बी का स्क्वायर, ए बी बट्टे ए बी बट्टे पी क्यू का स्क्वायर, यानी कि त्रिभुज का क्षेत्रफलों का अनुपात होता है भुजाओं, त्रिभुज की संगत भुजाओं, त्रिभुज की संगत भुजाओं, समरूप त्रिभुज की संगत भुजाओं के अनुपात का वर्ग त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात होता है। ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है, ये हमारी प्रमेय भी है, ये हमारा नियम भी है, त्रिभुज का ये नियम भी है कि त्रिभुज पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल बट्टे दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर पहले त्रिभुज की भुजा बट्टे दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा का वर्ग। तो हमें ए बी बट्टे पी क्यू का स्क्वायर दे रखा है कितना, ना फोर फोर अपॉन नाइन दे रखा है, यानी कि रेशियो को हम अनुपात अपॉन बोलते हैं, ठीक है। चार बट्टे नौ दिया है। अगर हमें ए बी का बेटे मान चाहिए, ए बी बट्टे पी क्यू का मान चाहिए, तो सामने वाले से वर्ग हटाएंगे, उसके सामने पे वर्गमूल लग जाएगा, अर्थात स्क्वायर रूट लग जाएगा, ठीक है, स्क्वायर रूट लग जाएगा, वर्गमूल लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा, तो चार बट्टे नौ हो जाएगा। हमें पता है ये हमारा चार दो का वर्ग होता है और नाइन थ्री का होता है, ठीक है। ये हमारा रेशियो हो जाएगा टू रेशियो थ्री, यानी कि दो अनुपात तीन। अब हम देखते हैं हमारा आंसर कौन सही है। आंसर बेटे हमारा पहला सही है, फर्स्ट आंसर सही है दो अनुपात तीन। अब हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि तीन कौमा चार कौमा छः, तीन कौमा चार कौमा छः तथा एक्स का समांतर माध्य, तीन कौमा चार कौमा छः तथा एक्स का समांतर माध्य पाँच है, तो x का मान ज्ञात कीजिए। बेटे समांतर माध्य क्या होता है? समांतर माध्य कह भी रहा है कि जितने आपके पद होते हैं उन सबको जोड़ दीजिए और उसमें जितने पदों की संख्या होती है उसका भाग दे दीजिए, तो मैं निकल आऊँगा, यानी कि समांतर माध्य निकल आएगा। इसलिए बच्चों हम अपने, ठीक है, इंगा बिंदी वाले क्वेश्चन करते हैं हम लोग, ठीक है। जो हमारा कह रहा है कि x का मान निकालना है, तो हम जानते हैं समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर बेटे समांतर माध्य बराबर सारे पदों को जोड़ लेंगे हम और कितने पद हैं गिन लेंगे, उतने का ही भाग दे देंगे। हमारे पास एक दो तीन चार एक्स के जोड़कर चार पद हैं, तो पहले सब सब पदों को जोड़ लेंगे। Three plus four plus six plus x upon four का डिवाइड दे देंगे और माध्य के नीचे माध्य की वैल्यू रख देंगे। माध्य हमारा कितना दिया है, समांतर माध्य पाँच दिया है, ठीक है, और बराबर थ्री फोर सेवन यानी तीन और चार सात और छः तेरह, तेरह प्लस के एक्स बट्टे चार, चार का मल्टीप्लाई कर देंगे, पक्षांतर कर देंगे, ठीक है, भाग वाला गुणा में चला जाता है, चार पंजे बेटा बीस हो जाएगा, बराबर हमारे बेटा आ जाएगा तेरह प्लस एक्स। यदि हम एक्स का मान निकालेंगे तो तेरह को उधर भेज देंगे संख्या की तरफ, संख्या को संख्या के पास ले जाओ बच्चों, संख्या को संख्या के पास ले जाओ, तो बीस माइनस के तेरह बराबर एक्स, बेटे हमारा एक्स का मान आ जाएगा सात, क्योंकि बीस में से तेरह जाएगा तो सात बचेगा। और हम अपने आंसर की तरफ चलते हैं, हमारा आंसर नंबर थ्री सही है सेवन, क्योंकि एक्स का मान सेवन है। अब अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है बेटे, अगला क्वेश्चन कह रहा है दो बिंदुओं दो कॉमा तीन और चार कॉमा एक के बीच की दूरी है। तो इसमें बेटे पहले अपने बिंदुओं में, पहले बिंदु में हमारे दो कॉमा तीन है, दो कॉमा तीन है, और दूसरा बेटे हमारा बिंदु दिया है चार चम्मच वाले क्वेश्चन का सॉल्विंग हम कर रहे हैं बेटे, सॉल्व कर रहे हैं। दूसरा वो पहला बिंदु दिया है दो कॉमा माइनस तीन, दो कॉमा माइनस तीन, ये आपको साफ नहीं दिख रहा, साफ लिख लेते हैं, दो कॉमा माइनस तीन, ठीक है। और अगला दिया है चार कॉमा एक, पहले हमारा एक्स वन वाई वन, दूसरे में एक्स टू और वाई टू मान लेते हैं, और दो बिंदुओं के बीच की दूरी का डी बराबर फॉर्मूला होता है x one minus x two का whole square plus under root में पूरे में लिखते हैं हम लोग, पूरे रूट में लिखते हैं y one minus y two का होल स्क्वायर। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर टू वाला फलन आगे कर देंगे या वन वाला पीछे कर सकते हैं, ठीक है, दोनों ही सूत्र सही है हमारे। या हम ऐसे इसके अलावा दूसरा भी लिख सकते हैं हम रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y two y one का होल स्क्वायर, ये भी सही है और वो भी सही है, ठीक है। तो अब एक्स वन की और वाई वन की वैल्यू, एक्स टू की वाई टू की वैल्यू यहाँ रख दें फॉर्मूले में और अपना आंसर पाएँ, आंसर जल्दी निकल जाएगा आपका। तो इसमें मान रखिए आप एक्स वन कितना है आपके पास, एक्स वन आपका टू है और एक्स टू आपका फोर है, तो टू माइनस फोर का होल स्क्वायर प्लस ये आपका थ्री है वाई वन, तो थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। बेटे थ्री फोर में से फोर में से टू जाएगा, माइनस टू बचेगा, माइनस टू का होता है फोर, और थ्री में से बन जाएगा टू, टू का भी होता है फोर, ठीक है। फोर फोर कितना होता है एट। अब एट को आप जानते नहीं कितने का बाहर निकलेगा एट से, एट क्या होता है तो इसके फैक्टर कर लेंगे हम लोग, तो इसके बेटे फैक्टर लिख लेंगे यहाँ two multiply two multiply two, two into two into two, three three बार लिख लेंगे। और इसमें जिसका पेयर बन जाएगा टू का वो एक बार बाहर निकल आएगा, जिसका पेयर बन जाएगा जोड़ा बन जाएगा वो एक बार बाहर निकल आएगा, तो टू बाहर निकल आएगा, अंदर रह जाएगा रूट में टू, टू रूट टू, यही हमारा आंसर है। ये देखते हैं बेटे अपने प्रश्न में कौन सा ऑप्शन है, ये बेटा हमारा थर्ड ऑप्शन है, इसलिए हमारा आंसर हो गया दो रूट दो, दो बिंदुओं दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फॉर्मूला बेटा हमारा होता है, जरा गौर भी कर लें एक बार फिर, ठीक है। यही हमें अपना आंसर लाना था कि कितना आया हमारा आंसर दो रूट दो, तो यही हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया बेटे बच्चों, कौन सा हो गया थ्री ऑप्शन, ठीक है, दो रूट दो, ठीक है। चलो बच्चों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करते हैं। यही हमारी टेस्ट सीरीज पूरी हो गई है ऑप्शन टाइप।